आप सभी को जहार जानते हैं कि एक उपर में देखिए सबसे पहले इक्वल टू रॉब पीटर मोर अंपे पीटर लेस एक अंग्रेजी कहावत लिखा हुआ है आप कमेंट करके बताएंगे वाट डाज इट मीन इंडीवर फूरी आप देख रहे हैं वीडियो पसंद आता ज़रू करेंगे डीजल पेटरोल का मुल ये निर्धारन कैसे होता है पेटरोल के मुल का कौन-कौन सा घटक होता है क्या आपको पता है डीजल पेटरोल के मुल पर केंद्र राजसरकार कितना टैक्स लेती है सबसे ज़ादा डीजल पेटरोल के मुल महरास्ट एवं बेस्ट पंगाल में क्यों है और भारती जो इंडियन कुरूड बासकेट है जिसे उसमें कीमत की गन्ना कैसे की जाती है इन सारे मुद्धों हम लोग बात करेंगे, हम बने रही हमारे साथ, नेक्स्त में देखते हैं, देखें डिजल पेट्रोल का मुल का निरधारन कैसे होता है, सबसे पहले देखते हैं, कि हमारे देश में 85 परतिसर जरूरत का काम आयाथ से निरभर होता है, और जो पेट्रोल डीजल का खुदरा मूल जो निर्धारे रत होता है वो तीन घटक से मिलकर बना होता है मेन तीन घटक होता है एक बेस परायस होता है अंतराश्टी तिल का कीमत दर्स आता है सेंटरल एक साइज टैक्स और स्टेट टैक्स यानि वैट जिसको हम लोग बोलते हैं वैट यह एक्च्छली में जीस्टी नहीं आता है अब देखे पेट्रोल जी जी जलके किमतो पर सेंटरल एक साइज में कौन-कौन घटक होता है सेंटर एक साइज में भी अलग-अलग टैक्स इंक्लूडेड है सब्सक्राइब जades इंफरास्ट्रॉक्चर दमॉपमेन्ट से लिए लाग जाता है आर इसमें केबल राज्यों यह जो BED है धियान रखेगा सबसे महत्पुर्ण इसमें ये सवाल है बेसिक एकसाइज डिटी है सिर्फ ये राज सरकार के साथ सेयर किया जाता है और बाकि जो ACED, RIC ये सब है बिसे सत्रिक तुद्पाज सुलक सरक, अबसन रचना अपकर, किर्शी बुनियादी, धाचा विकास उपकर ये सिर्फ केंदर के पास रह जाता है अब देखिए पेट्रोल और डिजल आधार मुल से बहुत महंगा कैसे हो जाता है एक चली में होता ये है, केंदर और राज सरकार का कर बहुत बड़ा हिस्सा होता है पूरे भारत में उत्पाज सुलका सिर्फ एक दर है और राज कर जो होता है, जिसको भैट ये मुल वर्धित कर बोलते है राज सरकार जैसे मान लिजे कि 29 इंडियन स्टेट्स है तो वो हर राज स्वतंत्र है, कितना आपने स्टेट में भैट लगाएंगे कोई इक परसंट भैट लगा रही है, आप आगे देखेंगे कोई स्टेट 35 परसंट भैट लगा रही है, इस बज़ा से उनके हां तियर ज्यादा महंगा है कारण है कि सब अलग जैसे देखिए उधारन के लिए हम ले लेते हैं कि कीमत का गन्ना कैसे करते हैं मालने ये दिल्ली में पेट्रोल बिर्धी के पहले पेट्रोल का दाम था 105 रुपया 40 पैसे लीटर देखिए इसमें बेसिक प्रैस कितना कम है 15 रुपया 32 पैसा आई है उसके उपर भाड़ा जोड़ता है 20 पैसा सिंट्रल एक साइस डुटी जब कम कर दिया गया 27 रुपया 90 पैसा उसका डीलर का कमिशन 3 रुपया 86 पैसा और सरकार का भैट कितना है 70 रुपया 13 समझे 105 रुपया 41 पैसे और इसी तरह से डीजल का दाम 96 रुपया 67 पैसा इतने सारे कंपोनेंट को जोड़कर तेल का मुलें रिधारन होता देखिए इसके पहले देखिए होता क्या था पहले कि पहले प्राइड मेकनीजम हम लोगे यहां था कि चीनी का तेल का हर चीज का दाम बढ़ाने से पहले सरकार से पर मिशन लेना पड़ता तो बाद में क्या हुआ कि एपीएम जब समाप्त हो गया उसका तेल समन्वे समेती जो था उसको भी समाप्त कर दिया गया और पेट्रोलियूम और परकृति गैस मंतराले से जूड़ी एक पीपी एसी पेट्रोलियूम योजना पेट्रोलियूम प्लानिंग और इनलाइसी सेल बनाया गया एक अप्रिल दो इसके हिसाब से देखिए अभी सेंट्रल एक साइज 27 रुपया नवे पैसा आप इसमें देखेंगा कि बेसीक एक साइज डिवूटी एक रुपया चालिस पेसा है स्प बेसीक एक साइज डिवूटी है उसमें कोई बदलाव नहीं किया गया मतलब कहने का मतलब कि जो यह आराइसी था रोड एन इंफरास्ट्रक्चर से ध्यान दिजेगा सबसे महतपुर्ण इसका इसकड़ी का यह सवाल है किस टैक्स में सेंट्रल एक साइज के किस घटक में स आठ रुपे टैक्स की कमी की गई है जिसके बजह से पेट्रोल का दाम कम हुआ डिजल का और इससे स्टेट को कोई नुकसान ने हुआ कुछ संचिपता थे देख लिए सेंट्रल एक साइज अभी 27 रुपे 90 पैसा पड़ती लीटर यह फीक्स है और केंद्रिय उत्पासुल कर राज सरकारी है पेट्रोल का मुले लग देखे अभी आप देख रहे होगे कि 56 रुपे 25 पैसा बेस प्राइस है और पेट्रोल दिली में कितना मिल रहा था हम दिली का चर्चा कर रहे थे 105 रुपे 41 पैसा तो समझ लिजे कि करीब करीब आधा टैक्स हम लोग देते हैं आ राज को दिया जाता और इसका बीडी का बेशीक एकसाइस ड्यूटी का 59 परसेंट के अंडर के पास रह जाता तो यह हुआ दूसरा यह है तालीस परसेंट जो राज के पास जाता है उसमें से उपकर सामिल नहीं क्योंकि उपकर वाला देखे यह तीन पोरसन है यह से इडी agriculture का और RIC ये तीनों केंदर के पास रह जाता है central government के पास पेट्रोल डिजल का ज्यादा जो पैसा है वो उपकर से ही बना है जैसे यहां पर आप देख सकते हैं अगर basic excise duty को हटा देजिए तो 11 रुपया additional excise duty agriculture and infrastructure development से सेस हो गया रुपया road and infrastructure सेस हो गया 13 रुपया मतलब समझी कि 26 रुपया 50 पैसा central excise में सिर्फ सेस है बाकी basic excise duty सिर्फ एक रुपया 40 पैसा है यहां पर आप गौर से इन बातों को देख सकते हैं एक रुपया 40 पैसा यह basic है यह state को इसमें से बढ़ता है और यह 26 रुपया 50 पैसा इसको शेर ने किया जाता है यह सिर्फ केंद्र अपने पास रखता है भारत सरक्राण आप देखिए अभी केंद्र से संकेत जैसे ही पैसे की कमी का excise duty कम करने का तो देखिए यो पी गुजरात करनाटक गोवा उत्राखन अस्तम मनेपूरतिर पूरा बिहार जैसे कई राजने वैट को कम किया लेकिन महारास्ट पस्चिंबंगाल तेलंगाना अंध्राप्रदिस्क तमिल्लाड विभीन विपक्षी देलो देखिए यहां पे ही अरूप होता है कि विपक्षी देलो द्वारा साथ जो स्टेट है वो बैट मौजूदा वैट को जारी रखा है य लेकिन ऐसा नहीं अब देखिए जो हाइक कुछ ऐसा स्टेट है एक चार 2022 का डाटा है जहां पर देखिए वैट सबसे ज्यादा है सुचिए जो बेस प्राइस उसमें 26 परसेंट वैट लेता महारास्ट और उपर से 10 रुपया 12 पैसे अडिशनल टैक्स लेता महारास्ट ति अलग से लेता है यह किलो लीटर है 1500 किलो लीटर आंधरा परदेश में देखिए वैट है 31 पर चार रुपय परती लीटर वैट है और एक रुपय है डेवलाप्मेंट टैक्स सोचेजी क्यों नहीं महांगा होगा केरल में देखिए 30 परसेंट 30.08 परसेंट से एक परसेंट से एक परशेंट से सेले केरला में भी महांगा है मदव परदेश में 29 परसेंट है और ह문़र रुपय परदी लीटर है और एक परसेंट से से और उडिशा सीले अठार इस परसेंट इन राजियों में जिससका सेजाओ सामने आप देख रहे हैं तेलंगाना राजीस्थाण मह परसेंट लगता है धादर नगरह वेली में पेट्रोल डीजर पेश बारों 12.75 परसेंट है गुजरात में देखिए 13.7 और 4% सेस है और उनाचल परदेश 14.5 परसेंट है सेस उत्राखन में देखिए आप ही समझ लिए वीचेबर इस ग्रेटर है इसका मतलब है कि मैक्समुम 13 परसेंट है यहां पर इसका में देखिए 14 पैसा और असम में 22 पैसा यहां पर जो मैक्सिमुम वैट एक लिटर पर ले रहे हैं वह कम है और इसी में देखिए असम सरकार 5 और 5-10 पर मतलब 22 रुपे 63 पैसे में से 10 रुपे 30 पैसा घटा दिजे इतना कम वहां पर पे पेट् अब देखिए कुछ मेट्रोज है मुंबई में देखिए 120 रुपे 50 पैसे चिन्ने 110 कुलकता यह अल्रेडी हम लोग चर्चा कर चुके हैं महरास्ट में बढ़ने का दाम 26 परसेंट रुएट के साथ अक्टराय डूटी चूंगी कर भी यह पेट्रोल पे लगाते हैं महंगा आज के दिन में पेट्रोल कहां है महरास्टा में और इन इलाकों में महरास्टा अब देखिए बैस भी आपको यह दिमाग में आ रहा होगा तेल का कीमत किस रूप में ब्यक्त करते हैं तो देखिए जो गलोबल मार्केट है उसमें कच्चे तेल की कीमत दो किसम का त सलफर का कंटेंट दोनों में अलग अलग होता है यह जो इंडियन क्रूड बासकेट है उसकी गन्ना कैसे की जाती है तो इंडियन जो कूड बासकेट यह भारत सरकार बनाया है कि कहां कहां से तेल खड़ देंगे और किस हिसाब से वह प्राइस में धारण होगा तो पे टूलोटी जल जो सलफर का जिसमें अधिक मात्रा होता है धियान रखेगा जिसमें सलफर का अधिक मात्रा होता है वो सावर होता है और जिसमें सलफर का मात्रा कम होता है उसको स्वीट ग्रेट का और देखे एक बेसिक डिफरेंस यह है कि जो सावर ग्रेट कुड वाइल ह लोनों तेल को कैसे मिक्स करके किस रेस्यों मिक्स करके बनाया जाता है यह हम आगे बात करेंगे कि जो क्रूड वाइल है फूब बोलते हैं फ्री ओन बोर्ड कि यह सावर गरेड ओमान दुबई और स्वीट गरेड को देखिए इसमें सावर गरेड 75.62 और मिला जाता है और 25 परसेंट अब आउट स्वीट ग्रेड मिला के भारत के तेल रिभाइन्रियों से तेल को रिभाइन किया जाता है अब दिखें जो सनी बार को पिट्वल डिजल ड्यूटी में जो कटवती किया गया केंद्रिय कर में राज्यों कहीं सा घट जाएगी यह पूर बीत मंत्री पी चीतमरम ने बोला कि सुल्क में कटवती से केंद्रिय करो में राज्यों के हिसिदारी घाट जाएगी हलाकि बाद में उन्होंने अपना ब्यान वापस ले लिया वही जो पीटर वाला कहानी वही जो हम सबसे पहले बताएं हैं उन्हीं का यह कथन है उ रहे इस में से जो रोड रोड इंफरास्रक्चर सेश तिस्में से आट रूपए पैट्रोल के दान में कमी किया गया था इसलिए स्टेट को कोई घाटा ने वही ऐसा जितना भी ब्यान हमने आपने सुना था वो सब गलत है जूट है फरेव है और इसलिए श्री पी चिंतिमरों को जो ये पहले ब्यान दिये थे उन्हें सुधार करना पड़ा चलिए लिवर फूई आप देख रहे हैं वीडियो फसन नहीं आते में लिए अक सेरे और सब्स प्रस्वे लता